चौबीस का Lok Sabha चुनाव सामने है, परिवारवाद और तमाम अहम मुद्दे भी जनता के बीच में हैं। ऐसे में इस बार क्या-क्या तमाम चीज़ें होंगी, क्या मुद्दे होंगे, क्योंकि राजनीतिक पार्टियों में निश्चित तौर पर देखा जाता है कि प्रमुख चेहरे ही जो हमेशा से परंपरागत तौर पे चले आ रहे हैं, उन्हीं के घर के, उनके बेटे, उन लोगों को ही मौका मिलता आया है। ऐसे में जनता क्या राय रखती है, क्योंकि तमाम ऐसे राजनीतिक दल हैं जिनके पीढ़ी दर पीढ़ी ये विरासत उनको मिलती जा रही है। दूसरी तरफ अगर बात करें भारतीय जनता पार्टी में तो ऐसी लगभग परिस्थितियां नहीं दिखती। तो तमाम लोग हैं, लोगों की राय क्या है, लोग क्या सोचते हैं, लोगों की बात जानते हैं कि आ, क्या लग रहा है कि जिस हिसाब से कुछ राजनीतिक दलों में पहले जो वरिष्ठ नेता थे अब उनके बेटों को जिम्मेदारी, चाहे हम बात कर लें Congress की, चाहे बात कर लें सपा की, लालू यादव की पार्टी की बात कर लें, सब कुछ ऐसा ही दिखता है। अखिलेश, राहुल, तेजस्वी, एक के बाद एक पीढ़ियों को
देखिए, इन लोगों का एक ही लक्ष्य है, sonia जी का लक्ष्य अपने बेटे को पीएम बनाना, लालू जी का लक्ष्य अपने बेटे को सीएम बनाना, उद्धव ठाकरे जी का लक्ष्य है अपने बेटे को सीएम बनाना, पवार साहब की भतीजी को, पवार साहब अपने भतीजी को सीएम बनाना चाहते हैं। भाइयों बहनों, मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं, जिनका लक्ष्य ही अपने बेटा बेटी को सीएम पीएम बनाना है, वो भला गरीब का कल्याण कैसे कर सकता है? कभी नहीं कर पाएगा वो। जिसको अपना ही सोचना है वो कभी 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 भी गरीब का कल्याण नहीं सोचेगा। और भाइयों बहनों, मैं आपके चैनल के माध्यम से अपील करना चाहता हूं कि इस बार भी प्रचंड बहुमत से narendra modi की सरकार बनने जा रही है और इनको ये लोग पूरे विपक्ष पूरा धाराशायी हो गया है, ठगबंधन महाठगबंधन हो चुका है और जनता इनको इस बार वहां उठा के फेंकेगी जहां से पुनः ये पुनरावृत्ति नहीं हो सकेंगे और पुनः प्रचंड भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। परिवारवाद,
विरासत एक हिसाब से लगातार परिवार में।
देखिए, जब से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनी परिवारवाद धाराशायी हो गया, परिवारवाद धाराशायी हो गया और इस बार के भी Lok Sabha 2024 के चुनाव में परिवारवाद एकदम धाराशायी हो जाएगा और खाएंगे खीर पिएंगे पानी और हमारी यूपी में 80 की 80 है सीट आनी। और narendra modi की पुनः जो गारंटी थी और गारंटी को पूरा किया और जो वादे हैं इस बार भी हमारा सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा इस बार भी स्वास्थ्य।
modi योगी को कोई जो है विरासत नहीं मिली, जनता के हाथ में उनकी ताकत।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, जनता जनता हमने बताया ना कि जनता 2014 से पूरे सक्रिय है और वो एनडीए के साथ है, भारतीय जनता पार्टी के साथ है, narendra modi और योगी के साथ है और आगे भी रहेगी।
तो इस बार लग रहा है कि जो है जैसे कि modi का परिवार एक कैंपेन भी चलाया गया जब परिवार इन तमाम चीज़ों को लेकर।
अरे ये लोग कंपेन चलाते रहे, अपना परिवारवाद कहाँ है ये तो पूरी जनता जानती है और जनता भी इस बार उलाट देगी ठगबंधन वालों को और पुनः एनडीए की गवर्नमेंट बनेगी और हमें लगता है 400 पार सीटें पार होनी है।
क्या कहना चाहेंगे आप भाई साहब कि जिस हिसाब से कुछ पार्टियों में चलन है कि उनके बेटों को जिम्मेदारी दे देना, चाहे सपा हो, Congress हो, लालू यादव की पार्टी हो, Congress में जैसे rahul gandhi, सपा में अखिलेश यादव को जिम्मेदारी मिली हो, क्या ये चलन सही है?
नहीं नहीं, वास्तव में यह चलन तो सही नहीं है, लेकिन किसको एक पार्टी को इंडिविजुअल नहीं कहा जा सकता है। जैसे अमित शाह हैं, आपके केंद्रीय नेता हैं, उनके लड़के को जिम्मेदारी दी गई हैं, यह तो कोई मतलब नहीं है, हैं? जो जिस लायक रहता है देश चलाने की क्षमता जिसके पास हो उस, उसी को जिम्मेदारी दी जाएगी। हाँ, narendra modi की बात है, देश के प्राइम मिनिस्टर हैं, हैं? आ, उनके शासनकाल में गरीब, गरीबी और बेरोजगारी चरम सीमा पर हैं, उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, केवल लंबी लंबी बात करते हैं। एक बार पंद्रह लाख रुपया का इन लोगों ने कहा था कि किसानों के खाते में चला जाएगा, लेकिन पंद्रह लाख तो किसानों के खाते में नहीं गया हैं। अंत में चुनाव आया तो अमित शाह ने कहा कि ये चुनावी स्टंट था। तो इनको पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी को देश की जनता जो है झूठी समझ गई है, हैं? और इसका जवाब मिलने जा रहा है आपकी बात। हम्म।
modi योगी कहते हैं कि हमको कुछ विरासत में नहीं मिला, कोई परिवार का नहीं है मेरा, सब कुछ जो जनता ने ताकत दी।
ऐसा है, उनको हर चीज़ मिला हुआ है विरासत का। वो कैसे कहते हैं, उन्हीं के देश के नेता अटल बिहारी वाजपेयी रहे हैं, रहे हैं। उन्होंने जो है किस तरह से सरकार चलाया, पक्ष विपक्ष खुश रहता था। यह डिक्टेटरशिप पांच पूंजीपतियों को लेके गवर्नमेंट चला रहे हैं और जनता से तो कोई मतलब है नहीं इनसे। हम्म। अडानी अंबानी से मतलब है, हैं? उसी को लेकर के गवर्नमेंट चला रहे हैं ना, हैं? अपना चला रहे हैं, अपना पूंजी निवेश कर रहे हैं, हैं? यही हम जनता समझ गई है, हैं? कि हम लोगों का पंद्रह लाख रुपया नहीं दिए, लेकिन जो है अडानी का कर्जा माफ़ किए, हैं? तो अडानी उनके लिए प्यारा है और बाकी जनता प्यारी नहीं है। हम्म।
जैसे कि ये भी कल प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारे तो मेरे modi योगी के परिवार नहीं है, वो आपके बच्चों के लिए खप रहे हैं।
ये सब झूठा उनका जुमला है, वो सब बात नहीं।
कोई मतलब नहीं इन सब बात।
ये सब शब्दों का कोई मतलब नहीं है। यह लोग नकारे हो गए हैं, झूठे हो गए हैं और दस साल में इन लोगों ने देश को बर्बाद कर दिया है, बनाया कुछ नहीं।
क्या लग रहा है आपको कि ये क्या चलन ठीक है कि राजनीतिक पार्टियों में जैसे मुलायम सिंह यादव रहे तो अब अखिलेश यादव को जिम्मेदारी मिली, sonia gandhi रही तो rahul gandhi को जिम्मेदारी रही, लालू यादव रहे तो अब तेजस्वी को, तो क्या ये पार्टियों का चलन ठीक है कि परिवार के भीतर ही बड़ी जिम्मेदारियां खास तौर से अपने घर में रखना?
आ, ये चलन वास्तव में ठीक नहीं है।
इसलिए ठीक नहीं है क्योंकि देश में जो है प्रतिभा और पराक्रम जो है को दिखाने वाले बहुत सारे लोग हैं। 140 करोड़ की ये ये देश है, इसमें बहुत सारी प्रतिभाएँ हैं। ठीक है, वो एक राजनीतिक दल है जो है, हैं, उनको उनको एक स्थान मिला हुआ है, लेकिन उन प्रतिभाओं को भी आगे बढ़ाने का मौका मिलना चाहिए जो वास्तव में उसके हकदार हैं।
ये चलन ठीक नहीं है।
नहीं, बिल्कुल नहीं ठीक है।
जैसे पीएम ने कल कहा कि modi योगी का कोई परिवार नहीं है, आपके बच्चों के लिए खप रहे हैं, कैसे देखते हैं?
ये बिल्कुल सही कह रहे हैं क्योंकि जो व्यक्ति स्वयं को जो है देश के लिए जो है समर्पित कर दिया हो, उसका एक एक पल जो है, एक एक क्षण जो है वो देश के लिए जा रहा है। तो इसलिए उनका कहना सही है जो है कि जो भी कुछ हम कर रहे हैं वो देश के लिए कर रहे हैं, जो भी कुछ करेंगे वो भी देश के लिए करेंगे, क्योंकि हमारे ना कोई आगे जो है संपत्ति को अर्जित करने वाला है और ना जो है उसको पीछे किसी की ज़रूरत है जो है। तो इसलिए जो है उनका जो कहना है वो सही है।
ये भी है कि जैसे कि modi योगी को कुछ विरासत में नहीं मिला, अखिलेश की बात कर लें, राहुल की बात कर लें, तेजस्वी की बात कर लें, इन लोगों को तो विरासत में ही तमाम चीज़ें मिली, इस पर क्या कहना चाहेंगे? वो दूसरी तरफ modi हैं और योगी आदित्यनाथ हैं, ये नेता तो ना परिवार में कोई रहा दूर दूर तक, और ऐसे में अब जब जनता के सामने है तो कहते हैं जनता हमारी ताकत।
विरासत में जो कुछ मिला है आ, वो तो ठीक है, सबको अपने माँ बाप से या अपने परिवार से सब कुछ मिलता है, लेकिन उसको भी उस योग्य सिद्ध करना होता है जो है। अगर वो अपने आप को उस योग्य सिद्ध नहीं कर पाएंगे तो वो केवल विरासत के हकदार रह जाएंगे, लेकिन जो है विकास के जो है वो प्रतिनिधित्व नहीं कर सकते हैं।
कुल मिला के ठीक लगता है आपको?
आ, बिल्कुल जो है ये इसमें परिवारवाद का जो है निश्चित रूप से इसमें चिंतन होना चाहिए, सभी को मिल बैठ करके जो है बात करनी चाहिए और प्रतिभाओं को मौका देना चाहिए जो है। और मेरी एक और भी चीज़ कहनी है जो है कि विपक्ष के बहुत बड़े जो है विपक्ष के जो है आ, कई सदस्य हैं, उन लोगों का वक्तव्य इस तरीके से आया है जो है कि जिससे जिससे जो है कि हम सब भारतवासियों में जो है चिंता और पीड़ा की भावना जो है वो निश्चित रूप से होती है। और उनको जो समर्थन करने वाले और घटक दल हैं जो है उन वो भी अगर उनको उनको इस तरीके से समर्थन देंगे उनके इस विचार पे जो है तो निश्चित रूप से ये पीड़ा और चिंता बढ़ेगी जो है। आ, ये लोकतंत्र का महापर्व है, इसमें अपने विचारों के आधार पर, अपने कार्यों के आधार पर और अपने जो जनता की सेवा की है उसके आधार पर vote मांगने का हक सबको है और सबको जो है देश को आगे बढ़ाने का हक है। लेकिन इस तरीके के भाषा का या जो है आ, अलग बयानबाजी करने से लोगों को बचना चाहिए।
क्या लग रहा है आपको कि modi योगी के पास तो ना विरासत है ना परिवार है, दूसरी तरफ विपक्षी पार्टियों में तेजस्वी यादव, rahul gandhi, अखिलेश यादव, ये चलन चलता है, कैसे देखते हैं आप?
हाँ, तो ये यही तो देश की विडम्बना रही, देश को लूटने का ये लोग ऐसा डाकुओं को जैसे एक दल नहीं होता, ऐसे सपा और Congress से डाकुओं का दल है। इसने इसने डरा करके जनता को डरा करके लूटा है अभी तक का। इनके यहाँ परिवारवाद ना होता, आज चार चार पीढ़ी से उन्हीं के यहाँ के प्रधानमंत्री, उन्हीं के यहाँ के मुख्यमंत्री है। अब आज आप अभी देख लीजिए, rahul gandhi की तो शादी नहीं हुई, अब अब और रावण बड़ेरा का लड़का वो रेहान बड़ेरा हो जाएगा, वो, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष। उसके बाद ये, ये आधे इनका आधे इनका यादव का जिसका अखिलेश यादव का लड़का हो जाएगा, और कोई नहीं होगा। और जितने भी बिरादरी उनको vote दे रही है, चाहे यही आप देख लीजिए बिहार में लालू यादव क्या अपना हटे तो और कोई यादव वहाँ और कोई पिछड़ी जात का नेता नहीं था, राबड़ी देवी को बना दिया। ये लोग सिर्फ लूटने का देश, प्रदेश को, देश को लूटने का।
तेजस्वी हो गए, अखिलेश हो गए, राहुल हो गए,
सब ये सब प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां ये सिर्फ अपने समाज, अपने घर के लिए राजनीति की, अपने समाज के लिए नहीं, ये पिछड़ों के लिए नहीं, ये दलितों के लिए नहीं राजनीति कर रही। ये सिर्फ 20% जो ये लोग नेता लोग हैं, ये सिर्फ अपनी संपत्ति बचाने के लिए सिर्फ भाजपा के ऊपर वो लगा रहे हैं। भाजपा के पास कोई लड़का है कि narendra modi 14 साल रहे मुख्यमंत्री, 2001 से करीब वहाँ रहे, एक भी, और सरकार Congress की रही, एक भी आप उनके ऊपर आरोप नहीं लगा, उनका कोई लड़का आके खड़ा, उनके भाई सब ऐसे रहे। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता बेस पार्टी है, कार्यकर्ता की पार्टी, उसमें कोई भी हो सकता, जो देश के साथ काम करेगा, देश के समाज के हित का काम करेगा, वो मुख्यमंत्री बन सकता है। ये नहीं कि हमारा लड़का ही, अरे तीस, बत्तीस साल के कितनी बड़ी विडम्बना है देश की, 32 साल Samajwadi पार्टी सिर्फ एक ही परिवार को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना और कोई किसी का औकात नहीं पिछड़े वर्ग में कह दे कि हमको राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दो या हमको मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट कर दो। आज तक किसी ने कहा को, कोई बन के दिखा दे। जब अपने चाचा को नहीं बनने दिया तो वो दूसरे क्या बनने दे। अब अत्ती यादव आ जाएंगी, अब अभी ये होगा तो उसको बना देंगे राष्ट्रीय अध्यक्ष, और कोई नहीं होगा, और ना कुर्मी का होगा, ना, ना लोध का होगा, कोई और राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं होगा। vote देते रहो, दरी बिछाते रहो, तुम उनके काम करते रहो, लेकिन वो तुम्हारा काम नहीं करेंगे। वो अगर होगा तो सैफई परिवार का होगा, इटावा का ही होगा मुख्यमंत्री, और नहीं अगर पार्टी सत्ता में आएगी, और चाहे जहां पांच पांच लोग अपने परिवार को दे दिए हैं यादव परिवार, और कहा आजमगढ़ और अंत्य परिवार में यादव लोग नहीं रहे, जो पार्टी कार्यकर्ता नहीं है यादव कुर्मी, जो उनको दे करके आप लड़ा सकते थे। ये कुछ नहीं, परिवारवाद की लड़ाई कर रहे हैं, परिवार को बचाने के लिए, अपनी जो संपत्ति लूटे उसको बचाने के लिए कर रहे हैं। इस देश की जनता जान चुकी है, देश की जनता 2024 में इतना इनको करारा जवाब देगी, ये समझ नहीं पाएंगे। और narendra modi कहते हैं हमारे पास कुछ नहीं, हट जाएंगे कल फिर हम झोला उठाएंगे चले जाएंगे। जो संपत्ति हमने अर्जित की वो देश की है और देश की ही रहेगी बस।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप देख सकते हैं कि तमाम लोग यहाँ मौजूद जिनकी अलग-अलग राय निकल करके सामने आई। क्या कुछ जनता vote के माध्यम से आने वाले चरणों में दिखाएगी, ये आने वाले दिनों में एक तस्वीर साफ हो पाएगी।